ओम अथ कैवल्यपादः जन्म आउशधी मंत्र तापः समाधि जाह सिद्धयः जात्यंतर परिणामाह प्रकृत्या पूरात् निमित्तं अप्रयोजकं प्रकृती नाम् वरण भेदस्तु ततह क्षेत्रिकवत् निर्मान चित्तानी अस्मिता मात्रात् प्रवृत्ति भेदे प्रयोजकं चित्तं एकं अनेकिशाम् तत्र ध्यानजं अनाशयं कर्म अशुक्ल अक्रिष्णं योगिनाह त्रिविधं इतरिशाम् ततह तत्विपाक अनुगुनानाम इव अभिव्यक्तिही वासनानाम् जाति देश काल व्यवहितानाम अपि आनंतर्यं स्मृति संस्कारयोह इकरूपत्वा तासाम् अनाधित्वं च आशिषो निच्यत्वाः हेतु फल आश्रय आलंबनैहि संग्रिही तत्वात इशाम् अभावे तत अभावः अतित अनागतं स्वरूपतो अस्ति अध्वभेदात धर्मानाम् ते व्यक्त सूक्ष्मा गुनात्मानाम् परिनाम इकत्वात वस्तु तत्वं वस्तु साम्य चित्त भेदात योह विभक्तह पन्थाह नच एक चित्त तंत्रम् वस्तु तत अप्रमानकं तदा किम्स्यात् तत उपराग अपिक्षितत्वात चित्तस्य वस्तु ज्यात अज्यातम् सदा ज्याताह चित्त वृत्तयह तत्प्रभोह पुरुशस्य अपरिनामित्वात् नतत्स्वाभासं द्रिश्यत्वात् एक समयेच उभय अनवधारणं चित्तांतर द्रिश्य बुद्धी बुद्धेह अतिप्रसंगाह स्मृति संकरश्य चितेह अप्रती संक्रमायाह तत् आकारापत्तव स्व बुद्धी संवेदनं द्रश्ट्री द्रिश्योह उपरक्तं चित्तं सर्वार्थं तत् असंखिय वासनाभिही चित्त्रम अपि परार्थं संहत्यकारित्वात् विशेश दर्शीन आत्मभाव भावना विनिवृत्तिही तदा विवीक निम्नम् कैवल्य प्राग्भारं चित्तं तत् छिद्रेशु प्रत्यय अंतराणी संस्कारिभ्याह हानम इशाम क्लेशवत उक्तम प्रसंख्याने अपि अकुसीदस्य सर्वाथा विवेकक्षातेही धर्ममेगह समाधिही ततह क्लेश कर्म निवृत्तिही तदा सर्व आवरन मल अपितस्य जानस्य आनंत्यात नेयं अल्पं ततह कृतार्थानाम परिणाम क्रम समाप्तिही गुनानाम क्षण प्रतियोगी परिणाम अपरांत निर्ग्राह्याह क्रमह पुरुशार्थ शुन्यानाम गुनानाम प्रतिप्रसवाह कैवल्यम् स्वरूप प्रतिष्ठावा चितिशक्तिही इति इतिकैवल्यपादाह इतियोगसुत्रम्